फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे famous Indian English poet A K Ramanujan की एक पोएम के बारे में, जिसका नाम है time and time again. Friends, ये एक बहुत ही पॉपुलर पोएम है Ramanujan जी की, और इस पोएम में उन्होंने बताया है कि किस तरह हमारी सोसाइटी में बहुत सारी फॉल्स चीज़ें जो है वो फैली हुई हैं। जिस तरह से हम कह सकते हैं रिलीजियस डिस्प्यूट्स होते हैं, धर्म के नाम पर लोग झगड़ा करते हैं और ह्यूमैनिटी जो है वो दिन ब दिन गिरते जा रही है। तो इन सब का किस तरह से प्रभाव चल रहा है हमारी natural day to day world में, और किस तरह राइटर को उम्मीद है कि एक दिन ये सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, नेचर जो है वो खुद को खुद ही संभालेगा और फिर पूरी तरह पीस हो जाएगी, हर जगह शांति छा जाएगी। लेकिन ये कब होगा तो एक पर्टिकुलर इंटरवल ऑफ टाइम के बाद। कुछ समय लगेगा, लेकिन ऐसा ज़रूर होगा कि ये सारी प्रॉब्लम्स, ये सारे झगड़े ख़त्म हो जाएंगे और सिर्फ शांति ही शांति होगी। फ्रेंड्स, A.K. Ramanujan का पूरा नाम था अटिपट्टे कृष्णस्वामी Ramanujan. उनका जन्म हुआ था 16 मार्च 1929 में और उनकी डेथ हुई थी 13 जुलाई 1993 में। वो एक इंडियन पोएट थे और साथ ही इंडियन लिटरेचर के स्कॉलर थे, जो कि दो लैंग्वेजेस इंग्लिश और कन्नड़ दोनों में ही लिखा करते थे। साथ ही उन्हें कई अवार्ड्स भी दिए गए हैं, जैसे मैक आर्थर फेलोशिप, साहित्य अकेडमी अवार्ड, पद्मश्री, और उनकी फेमस वर्क्स में the Striders, Second Sight, Relations, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। और listen to the clock towers of any old well managed city, यानी लिसन, सुनो, किसे सुनो तो उन क्लॉक टावर्स को, उन बड़े-बड़े घंटाघरों को सुनो जो कहाँ है, किसी वेल मैनेज सिटी में है, एक अच्छी तरह से डेवलप्ड किसी पुराने शहर में जो घंटाघर होते हैं उनकी घंटियों की आवाज़ को सुनो। क्लॉक्स लगाए जाते हैं उन घंटाघरों में और उन क्लॉक्स में क्या होती है, पेंडुलम जैसी घंटी होती है, उसकी साउंड आती है, उन साउंड्स को यहाँ पर सुनने के लिए कहा जा रहा है। Beating their gongs round the clock, और क्या होता है, समय के साथ ही वो अपने गोंग को, अपने घंटे को बार-बार बजा रहे होते हैं, उसी साउंड को हमें यहाँ पर सुनना है। Each slightly off the other's time, और हर घंटी, हर जो क्लॉक है वो क्या है, दूसरे से थोड़ी अलग है। ऐसा नहीं है कि सारी जो घंटियां हैं, सारी जो क्लॉक की आवाज़ है वो एक साथ बजते हैं, उनमें थोड़ी-थोड़ी डिफरेंसेस होती है और डिफरेंसेस का रीज़न क्या है वो आगे राइटर बताएंगे।
Deeper और lighter in its bronze. Friends, bronze का मतलब क्या होता है? ब्रॉन्ज एक तरह का मेटल होता है जो कि कॉपर और टिन दोनों को मिक्स करके बनाया जाता है। तो ये जो क्लॉक्स हैं, क्लॉक्स के जो बेल हैं, वो इस ब्रॉन्ज से बने हुए हैं और कुछ ब्रॉन्ज क्या हैं, वो भारी हैं, उनका कंपोजिशन ज़्यादा है और कुछ ब्रॉन्ज क्या हैं, वो लाइटर हैं, वो थोड़े हल्के हैं। Beating out a different sequence each half hour, और हर आधे घंटे पे क्या होता है, इनका सीक्वेंस बदल जाता है। हर आधे घंटे पर वो अलग-अलग Time से बजते हैं। यानी जो सारे क्लॉक्स हैं, जो सारे घंटे हैं, उनका अलग-अलग समय है बजने का, उनके बजने की जो फ्रीक्वेंसी है वो अलग-अलग है। और यही डिफरेंसेस जो हैं ये इन घंटाघरों को, इन क्लॉक टावर्स को नोटिसेबल बनाती हैं, इसलिए लोगों का ध्यान इन क्लॉक टावर्स पर जाता है। अब ये डिफरेंसेस क्यों हैं? तो out of the accidents of alloy, तो हो सकता है कि जो अलॉय है, ये जो ब्रॉन्ज है, उसे बनाने में कुछ एक्सीडेंट्स हुए होंगे। यानी चूंकि ब्रॉन्ज में कॉपर और टिन दोनों पड़ते हैं, तो हो सकता है कि किसी में कॉपर ज़्यादा रही होगी, किसी में टिन ज़्यादा रहा होगा, किसी में दोनों की मात्रा बराबर रही होगी। ये जो अलॉय बनाया गया ब्रॉन्ज का, इसमें ज़रूर ही कुछ डिफरेंसेस हो गए होंगे, इसलिए शायद इनकी साउंड जो है इन क्लॉक टावर्स की वो डिफरेंट है, इनके बजने की फ्रीक्वेंसी क्या है, डिफरेंट है। A maker shaking hand in Switzerland. Friends देखिए, स्विट्ज़रलैंड जो है उसे क्लॉक्स और वॉचेस का हब माना जाता है। ये कहा जाता है कि स्विट्ज़रलैंड की जो बनी हुई घड़ियाँ होती हैं वो सबसे बेस्ट होती हैं, तो इसलिए यहाँ पर स्विट्ज़रलैंड का यूज़ किया गया है। राइटर कहते हैं कि एक मेकर, एक घड़ी बनाने वाला, जो कि कहाँ से होगा, स्विट्ज़रलैंड से होगा, उसके हाथ जो होंगे वो कांप रहे होंगे, शेकिंग हैंड होंगे। और इसी शेकिंग हैंड के कारण, इन कांपते हुए हाथों के कारण क्या हुआ होगा कि वो घड़ियाँ जो हैं वो थोड़ी-थोड़ी अलग हो गई होंगी। अगर उसके हाथ नहीं कांपते तो हो सकता था कि सारे घड़ी जो होते वो एक जैसे होते, सारे क्लॉक टावर्स एक जैसे होते, लेकिन चूंकि उसके हाथ कांप रहे थे तो क्या हुआ, सभी घड़ियों में कुछ डिफरेंसेस आ गए। और the mutual distances commemorating a donor's whim. Friend, donor किसे कहा जाता है? डोनर मतलब हुआ देने वाला। अब जब ये क्लॉक टावर्स बनाए जाते हैं तो जो सोसाइटी के रिच लोग होते हैं, जो एरिस्टोक्रेट हुए या जो रिलीजियस पीपल होते हैं या जो पॉलिटिशियंस होते हैं, वो क्या करते हैं, वो अपने तरफ से कुछ पैसे देते हैं, दान देते हैं और उन पैसों से ये क्लॉक टावर्स बनाई जाती हैं। तो ये उन डोनर्स की विम होती है, उनकी सनक होती है कि वो ये क्लॉक टावर बनाना चाहते हैं। तो जब ये क्लॉक टावर बनाई जाती है तो ये एक तरह से लोगों को उनकी याद दिलाती है कि इस क्लॉक टावर को बनाने में उन्होंने पैसे दिए थे। और शायद इसीलिए यहाँ पर ये साउंड का डिफरेंस है, क्योंकि हर क्लॉक टावर एक दूसरे ही इंसान को याद करती है, एक दूसरे इंसान को कोमेमोरेट करती है, तो इसलिए शायद इनके साउंड में ये डिफरेंसेस आ गए होंगे।
The perennial feuds and seasonal alliance of Hindu, Christian and Muslim. अब एक और रीज़न यहाँ पर क्या दिया जा रहा है कि जो पेरेनियल फ्यूड्स हैं, यानी जो साल भर चलने वाले झगड़े हैं और सीजनल अलायंस है, यानी कभी कभार किसी मौसम में जो उनके बीच में दोस्ती हो जाती है। किन के बीच में? तो इंडिया के थ्री मेजर रिलीजन्स के बीच में, हिंदू, क्रिश्चियन और मुस्लिम। इन तीनों के बीच में क्या होता है, पूरे साल झगड़े चलते रहते हैं और कभी-कभी क्या होता है, इनके बीच में दोस्ती हो जाती है। तो शायद इस जो डिफरेंस का ये जो रिलेशनशिप है, कभी दोस्ती होना कभी झगड़ा होना, इसे भी कहीं ना कहीं ज़रूर ही ये क्लॉक टावर शो करने की कोशिश कर रहा है। इसके बारे में हमें पहले से संकेत दे रहा है, इसलिए शायद इन क्लॉक टावर्स का जो साउंड है वो डिफरेंट है। Cut off sometimes by a change of wind, a change of mind or a siren between the pieces of a back street quarrel. अब यहाँ पर राइटर कहते हैं कि ये जो झगड़े होते हैं इन तीनों रिलीजन्स के बीच में, इनका कोई पर्टिकुलर रीज़न नहीं होता कि ये झगड़े क्यों शुरू हो जाएंगे। यहाँ जो राइट्स होते हैं, जो दंगे होते हैं, आखिर उनके शुरू होने की क्या रीज़न होती है, तो ये कुछ श्योर नहीं है। लोगों के मन में अचानक से कोई सोच आती है, वो सोच भड़क जाती है, दूसरों को भी भड़का देती है, इस वजह से कुछ हो जाता है। या क्या होता है, आपके पीछे की गली में, बैक स्ट्रीट में एक छोटा सा झगड़ा हो जाता है जो रिलीजन से रिलेटेड है भी नहीं, लेकिन चूंकि दो अलग-अलग रिलीजन के लोगों के बीच में झगड़ा हो गया तो वो एक धार्मिक मैटर हो जाता है, एक रिलीजियस मैटर हो जाता है और इससे क्या होता है, दंगे शुरू हो जाते हैं, लोग तोड़-फोड़ मचाना शुरू कर देते हैं और सायरन्स की यानी पुलिस की यहाँ पर ज़रूरत पड़ जाती है। तो एक तरह से राइटर समझा रहे हैं कि यहाँ जो ये इंडिया में रिलीजन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होते हैं, ये जो झगड़े हो रहे हैं या धर्म के नाम पर जो हिंसा हो रही है, इनका कोई पर्टिकुलर रीजन नहीं होता। लोग ये नहीं सोचते कि आज हम जा कर के वहाँ झगड़ा करेंगे। अचानक से ही मन में कोई बात आती है, वो बात क्या होती है, वो आग की तरह फैल जाती है, लोग उसका कुछ और मतलब निकालते हैं और तुरंत ही जो बहुत ही नॉर्मल बात थी जिसे बहुत ही आसानी से बात करके समझाया जा सकता था, वो तुरंत ही एक बहुत बड़े दंगे में चेंज हो जाती है। One day you look up and see one of them, eyeless, silent, a zigzag sky showing through the knocked out clockwork. अब इन दंगों के बाद क्या होता है, राइटर कहते हैं कि दंगों के बाद हम एक क्लॉक वर्क, एक क्लॉक टावर के पास पहुंचते हैं जो कि नॉक्ड आउट है, उसे डिस्ट्रॉय कर दिया गया है, उसे तोड़ दिया गया है और ऐसा लग रहा है मानो कि वो आईलेस है, उसकी आंखें नहीं है, वो कुछ देख नहीं सकता, बिल्कुल साइलेंट है, उसकी आवाज़ तक नहीं आ रही है। चूँकि उसे तोड़ दिया गया है तो उसके घंटे भी बज नहीं रहे हैं। और उसके थ्रू हम क्या करते हैं, हम उस आसमान को देखते हैं, उस स्काई को देखते हैं जो कि जिगजैग है।
फ्रेंड्स, यहाँ पर जिग जैग का मीनिंग क्या है? जिग जैग एक तरह का कह सकते हैं सिंबल दिखाया जा रहा है हमारी इस डिस्टॉर्टेड सोसाइटी और रिलीजन का। किस तरह से इतनी ज़्यादा मतभेद हैं, इतनी ज़्यादा डिफरेंट डिफरेंट थॉट्स आ रहे हैं लोगों के मन में कि यहाँ पर बताया जा सकता है कि जो लोग रिलीजन को पढ़ाते हैं, जो प्रीचर्स हैं, जो किसी भी रिलीजन में हेड पर होते हैं, वो लोगों को यूँ ही झूठ सी चीज़ें सिखाते हैं। और ये कब हमें पता चलता है? जब दंगे होते हैं, राइट्स होते हैं, झगड़े होते हैं, तब हमें पता चलता है कि जो भी चीज़ें हमें सिखाई जा रही हैं वो सच नहीं हैं। लोगों के मन की जो भावना होती है वो ही इन चीज़ों पर कंट्रोल करती है। After a riot, a peace march time bomb or a precise act of nature in a night of lightnings. अब राइट के बाद, दंगे के बाद क्या होता है? एक पीस मार्च टाइम बॉम्ब होता है। यानी अक्सर आपने देखा होगा जब दंगे होते हैं तो उसके बाद क्या होता है, एक पीस मार्च निकाली जाती है। लोग हाथों में मोमबत्तियां पकड़कर सड़कों पर चलते हैं और जो लोग मर चुके हैं या जितनी भी नुकसान हुए हैं इन दंगों में, उसके लिए दुख मनाते हैं। राइटर कहते हैं कि बहुत हद तक चांस है कि इन पीस मार्च के दौरान ही अचानक से फिर से कोई नफ़रत की चिंगारी भड़के और वहाँ पर ही एक दूसरी राइट दोबारा से शुरू हो जाए। ये एक पीस मार्च टाइम बॉम्ब की तरह है, अचानक से वहाँ भी कुछ भी हो सकता है और ये जो नफ़रत की चिंगारी है ये कभी भी फैल सकती है। और फिर आखिर में पोइट क्या कह रहे हैं कि और a precise act of nature in a night of lightning, यानी ये सब कुछ तो क्या किया ह्यूमंस ने किया है, अब नेचर क्या करेगी, इन सारे प्रॉब्लम से नेचर कैसे निकलेगी। तो यहाँ राइटर कहते हैं कि जो नेचर है उसमें एक प्रिसाइज पावर है, एक एक्यूरेट पावर है, उसे पता है कि उसे क्या करना है। और ये जो पावर है, इसकी जो ताकत है वो बड़े-बड़े थंडर स्टॉर्म्स की तरह है जो सब कुछ को मिटा सकती है, सब कुछ को बदल सकती है। एक तरह की कह सकते हैं ब्लैकनिंग ला सकती है, अंधेरा ला सकती है और बीच-बीच में हमें बस लाइटनिंग दिखाई देगी। और ये जो पावर है ये किसी भी दंगे के पावर से, किसी भी रिलीजियस थॉट के पावर से बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि ये क्या करती है, ये मैसिव डिवास्टेशन कर सकती है, लोगों की ज़िंदगियों को, उनकी प्रॉपर्टीज़ को, उनके विचारों को, सबको बदल सकती है। तो एंड में पावर किसके पास आके आ जाता है वापस, तो नेचर के पास। भले ही हम कितना भी कुछ सोचें, कितना भी कुछ डिसाइड करें, दूसरे ह्यूमंस पर अपना कंट्रोल दिखाने की कोशिश करें, नेचर अंत में अपनी पावर को शो कर ही देती है और तब हमें पता चलता है कि असली पावरफुल यहाँ पर कौन है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। काफ़ी सिंबॉलिक पोएम है और इस टाइटल को बहुत ही अच्छी तरीके से डिफाइन करती है। Time and Time Again, यानी समय समय के बाद।
ये सारी चीज़ें होती रहती हैं, दंगे होते रहते हैं, क्लॉक टावर्स बनते हैं, उन्हें तोड़ा जाता है, धर्म के नाम पर लड़ाइयाँ होती हैं और फिर क्या होता है, नेचर अपना असली रूप दिखाती है, वो दिखाती है कि असल में पावरफुल कौन है और उसका जो इफ़ेक्ट होता है उससे कोई बच नहीं पाता। तो फ्रेंड्स, ये थी A.K. Ramanujan की poem Time and Time Again. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।